नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान और श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों से मंगलवार को केंद्र सरकार ने दो फेज में करीब ढाई घंटे तक बातचीत की। नतीजा कुछ नहीं निकला। दो घंटे के पहले फेज में सरकार ने किसान प्रतिनिधियों के सामने केंद्र ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर पावर प्रेजेंटेशन दिया। उनके सामने प्रस्ताव रखा कि नए कानूनों पर चर्चा के लिए कमेटी बनाई जाए, इसमें केंद्र, किसान और एक्सपर्ट शामिल हों, पर बात नहीं बनी। दूसरे दौर में यह तय हुआ कि अगली बातचीत तीन दिसंबर को होगी। मीटिंग के बाद कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने कहा कि बातचीत अच्छे माहौल में हुई। हमने किसानों से आंदोलन खत्म करने की बात कही, पर यह फैसला किसान ही करेंगे। हमने कहा कि कमेटी बना दे, पर किसान चाहते थे कि सभी लोग मिलकर ही बातचीत करें। तोमर के बयान के बाद प्रतिनिधिमंडल में शामिल किसान नेता चंदा सिंह ने कहा कि हमारा आंदोलन जारी रहेगा, हम कुछ तो हासिल करेंगे, भले गोली हो या फिर शांतिपूर्ण हल, हम आगे भी चर्चा के लिए आएंगे। राजस्थान सरकार ने नई दिल्ली में डिप्टी कमांडेंट पद पर तैनात राजस्थान पुलिस सेवा के अधिकारी को सोमवार को रिश्वत के मामले में निलंबित कर दिया। गृह विभाग की ओर से इसकी जानकारी दी गई। गृह विभाग की ओर से जारी आदेश के अनुसार आरोपी पुलिस अधिकारी सत्यपाल मिड्डा के खिलाफ रिश्वत का मामला पंजीकृत है, जिसके चलते सरकार ने अधिकारी को निलंबित किया है। निलंबन के दौरान मिड्डा को जयपुर के पुलिस मुख्यालय में लगाया गया है। प्रदेश के 21 जिलों में जिला परिषद एवं पंचायत समिति सदस्यों के लिए तीसरे चरण का चुनाव स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गया। तीसरे चरण में कुल तिरसठ पॉइंट अस्सी फीसदी मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। सर्वाधिक मतदान प्रतापगढ़ जिले की पीपलखुंट पंचायत समिति में हुआ, जहां बयासी पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत मतदाताओं ने वोट डाले। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस की नई कार्यकारिणी इसी माह में आ जाएगी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद डोटासरा ने कहा कि इस बारे में चल रही एक्सरसाइज अब अंतिम दौर में है और जल्द ही इनके नामों की घोषणा कर दी जाएगी। प्रदेश कार्यकारिणी के साथ ही जिला कांग्रेस कमेटियों के अध्यक्षों की भी घोषणा कर दी जाएगी। सीएम अशोक गहलोत और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद डोटासरा के बीच मंगलवार को सीएम आवास पर कार्यकारिणी, जिला अध्यक्षों के साथ ही निकाय व पंचायत चुनाव को लेकर विचार विमर्श हुआ। कोरोना को लेकर गृह विभाग की ओर से जारी नई गाइडलाइन के मुताबिक राज्य के कंटेनमेंट जोन में अब राज्य सरकार लॉकडाउन की तैयारी कर रही है। ऐसे इलाकों में लॉकडाउन लगाया जाएगा जहां पर कोरोना के सबसे ज्यादा संक्रमित मिल रहे हैं, जहां संक्रमण फैलने की संभावना सबसे ज्यादा है, उन गलियों को सील भी किया जा सकता है। देश भर में चल रहे किसान आंदोलन को लेकर राजस्थान में भी तीन दिसंबर को पूरे प्रदेश में तहसील, जिला स्तर पर दिन में दोपहर बारह से दो बजे तक बंद रखकर जाम किया जाएगा। इसमें जयपुर-दिल्ली हाईवे को जाम करने की चेतावनी भी दी गई है। ये विरोध प्रदर्शन अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति राजस्थान की ओर से किया जाएगा। संगठन के पदाधिकारियों की जयपुर में आयोजित मीटिंग में ये फैसला किया गया।
मुकुंदरा नेशनल टाइगर रिजर्व के एक किलोमीटर के इको सेंसिटिव जोन के बाहर अब खनन समेत अन्य व्यापारिक गतिविधियों को शुरू करने की अनुमति मिल गई है। वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने इको सेंसिटिव जोन की सीमा 10 किलोमीटर से घटाकर 1 किलोमीटर कर दिया है। इसके लिए मंत्रालय ने आज गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। मंत्रालय के इस कदम के बाद अब एक लाख से ज्यादा लोगों को फिर से रोजगार मिल सकेगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आंदोलनरत किसानों को बातचीत के लिए बुलाने के केंद्र सरकार के फैसले को सही दिशा में उठाया गया कदम बताते हुए मंगलवार को कहा कि गतिरोध को समाप्त करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आगे आना चाहिए। राजस्थान में कोरोना की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। एक दिन में एक दो हजार से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। राजस्थान सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक सूबे में पिछले 24 घंटे में कोरोना के दो नए मामले सामने आए हैं। वहीं कोरोना संक्रमण की वजह से 19 लोगों की मौत भी हो गई है। जयपुर पुलिस की स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप टीम ने साइबर क्राइम के मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया। आरोपी ने करीब एक साल पहले कोऑपरेटिव बैंक का सर्वर हैक कर 28 खातों से छियासी लाख रुपए निकाल लिए थे। वारदात के एक साल बाद हैकर को उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया गया। साइबर अपराध से जुड़े इस गैंग का मास्टरमाइंड नाइजीरियन मूल का नागरिक है, जो फरार चल रहा है। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर जिले में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए जारी गाइडलाइन की पालना नहीं करने पर जुर्माना वसूलने के लिए अलग अलग अधिकारियों को जिम्मेदारी सौंपी गई है। जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा ने बताया कि मास्क व सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं करने पर मजिस्ट्रेट, सहायक उप निरीक्षक एवं उससे उच्च स्तर के पुलिस अधिकारी, राजस्व निरीक्षक जुर्माना वसूल सकते हैं। इसके अलावा अन्य कई अधिकारियों को अलग अलग जिम्मेदारियां दी गई है। श्रीगंगानगर जिले की केसरी सिंहपुर नगर पालिका के सदस्यों के लिए आए नामांकन पत्रों की जांच में 19 नामांकन पत्र निरस्त कर दिए गए हैं। उपखंड निर्वाचन अधिकारी उमेद सिंह रत्नू ने बताया कि वार्ड नंबर एक से एक, वार्ड नंबर पाँच से तीन, वार्ड नंबर छह में दो, वार्ड नंबर आठ में एक, वार्ड नंबर नौ में दो, वार्ड नंबर दस, ग्यारह और बारह में एक एक, वार्ड नंबर सोलह में दो, वार्ड नंबर सत्रह, अठारह और उन्नीस में एक एक व वार्ड नंबर बीस में दो नामांकन पत्र निरस्त किए गए हैं। श्रीगंगानगर जिले की केसरी सिंहपुर पुलिस ने नगरपालिका चुनाव में कानून एवं शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए धारा 110 में 26 जनों को पाबंद किया है। थाना प्रभारी रामचंद्र कस्वा ने बताया कि इनमें कई जनों को न्यायालय में पेश करके पाबंद करवाया गया है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर कोरोना संक्रमण रोकने के लिए नई गाइडलाइन के तहत शाम सात बजे बाजार बंद होने शुरू हो गए। रात्रि आठ बजे कर्फ्यू प्रभावी हो गया, लेकिन नगर परिषद एरिया में शराब ठेके व शराब की अवैध ब्रांचें रोजमर्रा की तरह खुली रही। शराब की अवैध बिक्री आम लोगों में चर्चा का विषय बनी रही।
खेत में पराली जलाने पर हनुमानगढ़ तहसील के कुल नौ किसानों पर एक लाख रुपए का जुर्माना पर्यावरण क्षतिपूर्ति के रूप में लगाया गया है। जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन के निर्देश पर तहसीलदार हनुमानगढ़ दानाराम ने ये कार्रवाई की। जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन ने बताया कि चावल की खेती के अवशेष पराली को काश्तकारों द्वारा आग लगाए जाने के कारण प्रदूषण से आमजन की सुरक्षा हेतु नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बोर्ड ने जुर्माने का प्रावधान कर रखा है, जिसके अनुसार खेत में पराली में आग लगाने पर दो एकड़ से कम क्षेत्रफल वाले किसान पर ढाई लाख रुपए का जुर्माना, दो से पाँच एकड़ जमीन वाले पर पाँच हजार रुपए और पाँच एकड़ से ज्यादा जमीन वाले पर पंद्रह हजार रुपए जुर्माने का प्रावधान पर्यावरण क्षतिपूर्ति के रूप में है। हनुमानगढ़ जिले में जिला परिषद पंचायत समिति सदस्यों के तीसरे चरण के मतदान के दौरान चुनाव पर्यवेक्षक भारतीय वन सेवा के अधिकारी आशुतोष ओझा ने संगरिया और टिब्बी तहसील में मतदान के दौरान पिचासी मतदान केंद्रों का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने मतदान के दौरान व्यवस्थाओं को चाक चौबंद बताया। हनुमानगढ़ जिले में जिला परिषद पंचायत समिति सदस्यों के तीसरे चरण के मतदान के दौरान जिला पुलिस अधीक्षक राशि डोगरा ने संगरिया और टिब्बी तहसील के 48 मतदान केंद्रों का जायजा लिया। एसपी ने चुनाव के दौरान संवेदनशील मतदान केंद्रों का निरीक्षण करके जायजा लिया। हनुमानगढ़ जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन ने जिला परिषद व पंचायत समिति सदस्यों के तीसरे चरण के मतदान के दौरान 21 मतदान केंद्रों का अचानक निरीक्षण किया। जिला कलेक्टर संगरिया के रतनपुरा, नगराना और मानकसर ग्राम पंचायत में मतदान केंद्रों का निरीक्षण करके व्यवस्थाओं को परखा। जिला कलेक्टर ने बताया कि जिले में पंचायत चुनाव का तीसरा चरण संपन्न हो गया। अब चौथे चरण का मतदान 5 दिसंबर को होगा। श्रीगंगानगर जिले में कृषि अधिकारियों ने बिना कागजातों के यूरिया खाद का परिवहन करने पर यूरिया खाद के 1000 बैग की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है। जिला कलेक्टर के आदेश पर कृषि अधिकारियों ने चक तेईस के एस के निकट एक फर्म द्वारा ले जाए जा रहे यूरिया खाद के 1000 बैग पकड़े। कृषि अधिकारियों ने फर्म के मालिकों से यूरिया खाद के दस्तावेज मांगे तो फर्म मालिक पेश नहीं कर पाए। ऐसे में दस्तावेजों के पूर्ण नहीं होने पर बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया। हनुमानगढ़ जिले के पीलीबंगा कस्बे में दुलमानी क्षेत्र में कलयुगी ममता का क्रूर दृश्य देखने को मिला। मंगलवार दोपहर थेहड़ पर एक थैले में कुछ हलचल दिखने पर वहां काम कर रहे मजदूरों ने संभाला। थैले का मुंह रुमाल से बंधा हुआ था। थैले में एक नवजात लड़का नग्न अवस्था में मिला। इस पर मजदूरों ने पीलीबंगा पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंचे एएसआई हंसराज खटोड़ ने वहां मौजूद एक दाई से बच्चे की गर्भनाल कटवाई और पीलीबंगा के सरकारी अस्पताल में पहुंचाया। एक नवप्रसूता से आग्रह कर उसने बालक को दूध पिलवाया। इस संबंध में पुलिस ने अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा दर्ज भी किया है। फिलहाल बच्चा स्वस्थ है। लॉयंस क्लब हनुमानगढ़ ने जरूरतमंद परिवार की कन्या का विवाह करवाया। क्लब अध्यक्ष मोहित बलाड़िया ने बताया कि एक निर्धन कन्या जिसके पिता का स्वर्गवास हो चुका है, उसका विवाह करवाने के लिए संसाधनों की कमी आड़े आ रही थी। शुभ मुहूर्त पर उसका विवाह क्लब सदस्यों ने करवाया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।